जी रंदीप सिंग सुर्जेवाला जी जितेंद्र सिंग जी सचिन पाइलट जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिश्ट नेता प्यारे कार्यकर्ता भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आप इतनी सुबह ठंड में यहां आए हमारी बात सुनने आए इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अभी भाशन में किसी ने कहा कि मैं देश का तपस्वी हूँ मैंने कुछ बड़ा काम नहीं किया है इस देश में मुझसे बड़े करोणों तपस्वी हर रोज सुबह उठकर चार बजे सुबह उठकर खेतों में काम करते हैं मजदूरी करते हैं और इन सडकों पे अपनी पूरी जिन्दगी चलते हैं तो यह कोई बड़ा काम नहीं किया है कि हम कन्या कुमारी से कश्मीर चल दिया है इस से बड़ा काम हर रोज इस देश के गरीब लोग किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार सब करते हैं सडकों पे चलने से बहुत कुछ सीखने को मिला जो शायद गारी में, हवाई जहाज में, हेली कॉप्टर में सीखने को नहीं मिलता है यात्रा कन्या कुमारी से और श्रीनगर में हिंदुस्तान के तरंग को हम लहरा के छोड़ेंगे कोई भी शक्ती इस यात्रा को नहीं रोख सकती है और इसका कारण है, यह यात्रा कॉंग्रेस पार्टी की यात्रा नहीं है ये लोग चल रहे हैं मगर ये यात्रा हिंदुस्तान के गश्टानों की है मजदूरों की है, छोटे दुकानदारों की है और जो हमारे करोडों बेरोजगार युवा है ये यात्रा नहीं दिकाई दे रहा है ये यात्रा उनकी है मुझसे पहले पूचा गया भी जेपी के नेताओं ने पूचा कि यात्रागी क्या जरूरत है क्या जरूरत है कन्या कुमारी से कश्मीर चलने की तो मैंने उनका जवाब दिया आपके नफरत के बाजार में आपके नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोल रहे है और ये काम कॉंग्रेस पार्टी ने जार धारा है जो जारों से जब भी ये लोग इस देश में इस धर्ती में नफरत फैलाने निकलते हैं एक दम हमारे विचारदारे के लोग बाहर निकल कर महबबत और प्यार ठेलाना शुरू कर देते हैं मत सोचिए कि ये लड़ाई आज की लड़ाई है 21 सदी की लड़ाई है ये लड़ाई हजारों साल पुरानी है हजारों साल पुरानी है और इसमें दो विचारदाराई लड़ती हैं और लड़ती आ रही है एक विचारदारा जो चुने हुए लोगों को फाइदा पहुचाती है और पहुचाती थी और दूसरी विचारदारा जो जनता की आवाज है जो जनता का दर्द है जो किसान की आवाज मजदूर की आवाज उसकी विचारदारा है तो ये लड़ाई चलती आ रही है चलती जाएगी मगर इस लड़ाई में कॉंग्रेस पार्टी का आज रोल है हम सब का रोल है इसलिए हमने ये यात्रा शुरू की है सीखने को बहुत मिला यात्रा में लंबे भाशन नहीं देते हैं छे बजे सुबेच शुरू होती है और आम तोर से 6-7 घंटे हम चलते है आज कल नेताओं को आज़त हो गई है और मैं हर पार्टी की बात कर रहा हूँ मैं कॉंग्रेस पार्टी की बात कर रहा हूँ बीजेपी की बात कर रहा हूँ समाजवादी सब पार्टी की बात कर रहा हूँ आज कल नेताओं के बीच में और जंता के बीच में खाई बन गई है नेता सोचते हैं कि जंताओं की बात सुनने की ज़रूरत नहीं है और भाशन देते हैं घंटों लंबे भाशन देते हैं इस यात्रा ने उसको बदलने की कोशिश की है साथ आठ घंटे हम चलते हैं और सारे के सारे नेता किसानों की, मजदूरों की, युवाओं की, माताओं, बेहनों की, छोटे दुकानदारों की, स्मॉल मीडियम बिजनस चलाने वाले लोगों की बात सुनते हैं और 7-8 गंटे बाद चलने के बाद सड़कों पे चलने के बाद धक्के खाने के बाद सुनने के बाद हम 15 मिनट भाशन देते हैं इंडुस्तान की राजनेती के एक विजन दिया है काम करने का तरीका दिया है और मुझे बहुत खुशी हुई है कि राजिस्तान के चीफ मिनिस्टर राजिस्तान के पी सी सी प्रेजिजन्स ने डिसिजन लिया है कि महीने में एक बार राजिस्तान की कैबिनेट राजिस्तान के सब नेता पंदरा किलोमेटर चल के जनता के बीच में जा के उनकी बात सुनकर काम करेंगे और मैं चाहता हूँ कि जहां भी हमारी सरकार है मैं खारगेजी से कहूँगा कॉंग्रेस प्रेजिडन से कहूँगा कि मैं चाहता हूँ सुजाव है कि जहां भी कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बने हमारे कैबिनेट को हमारे मलेस को नेताओ को कम से कम एक दिन महीने में एक दिन इन सरकों पे चलना चाहिए धके खाने चाहिए गिरना चाहिए गुटने छिलने चाहिए यात्रा 12 चोड़ो यात्रा नाम है नफ्रत के खिलाफ यात्रा जरूर है मगर दो बड़े मुद्दे है जिससे हिंदुस्तान को बहुत चोट पहुँच रही है दर्द हो रहा है सबसे देरोजगारी इन सडकों पे हजारों युगां मेरे पास आए है किसी ने एंजिनियरिंग की कोई डॉक्टर बनने को आप इसमें शामिल होना चाहता था कोई जुरिशियरी में काम करना चाहता था और जब मैं पूछता हूँ भाईों बेनों क्या करते हो एंजिनियरिंग तो पढ़ ली तुमने आज 21 सदी में क्या कर रहे हो जवाब मिलता है उबर चला रहा हूँ मजदूरी कर रहा हूँ ऐसा हिंदूस्तान हमें नहीं चाहिए बिजनिस चलाते हैं उनको परे कर दिया है मैंने अपने बाशनों में कहा नोट बंदी जी एस्टी पॉलिसी नहीं है नोट बंदी और जी एस्टी छोटे वियापारियों को मारने के हतियार हैं और लक्ष यह है कि हंदूस्तान के सबसे हमीर दो तीन चार लोगों को हंदूस्तान का पूरा पूरा धन पकड़ा दिया जाए नतीजा यह है कि आज यह देश अपने युगाओं को रोजगार नहीं दे पारा है तो दूसरी दूसरा मुद्धा यह है और तीसरा मुद्धा उतना ही ज़रूरी महंगाई आपको याद होगा कि जब UPA की सरकार थी गयास सिलिंडर चार सो रुपे में मिलता था आज एक हजार रुपे में गयास सिलिंडर मिलता है बारा सो बारा सो रुपे में मिलता है पेट्रोल साट रुपए का मिलता था आज कितने का मिलता है एक सो साट रुपए का मिलता है और जहां भी नरेंद्र मोदी जी जाते थे जहां भी बीजेपी के नेता जाते थे महंगाई की बात करते थे मगर आज महंगाई की बात नहीं करते तो ये तीन मुद्धे हैं मेंगाई कम करनी है और बेरोजगारी मिटानी है आप सब आए आपने इतना प्यार दिखाया और पूरे रास्ते पे मैं आपको बता रहा हूँ देखिए आप आज देखना एक बात नोट करना जैसे आज सुबह मुझे में कोई ठकान नहीं है वैसे ही शाम को आप मेरा चेहरा देखना जब मैं भाशन दूँगा जैसा आज सुबह मैं दिख रहा हूँ वैसा ही मैं शाम को दिखूँगा कोई ठकान नहीं होती देखिए राजिस्तान के लोग राजिस्तान के वारे नहता है बैटे हैं स्टेज पे गिलोट जी बैटे हैं दोतासरा जी बैटे हैं पाइलट जी बैटे हैं जीतेंदर जी बैटे हैं हरी शौदरी जी बैटे है इनका चेहरा देखिए क्या ये 17 दिन चले है 25-25 किलोमेटर चले है हाफ मैरतोन हर रोज दोड़ी है इनोंने क्या इनके चेहरों पे थकान दिख रही है कुछ नहीं क्यूं क्यूंकि हम अपनी अपनी शक्ती से नहीं चल रहे हैं हम आपके मुखबत और आपकी शक्ती के साथ चल रहे हैं तो आपने मदद की आपने पूरी शक्ती अपनी डाल दी इस यात्रा में इसके लिए मैं बहुत अभारी हूँ और दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ और अब चलो हर्याना की इन सड़कों पे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जयहिन आओ अम सब साथ चले रहूल जी के और मैं इन से कलाकारों से कहूंगा अबना काले करम शुरू करें आपकारों आपकारों प्रूप प्रूप प्रूप